है लो एर्वा नमेश्कार दोस्तों कैसे है आप सब आइहोब आप सब बहुत ही अच्छी होंगी तो आज में रस्पी लेक्या है चॉकलिट चिप्स की कई बार क्या होता है कि हम जब केक बनाते हैं आइस क्रिम बनाते है कि कोई भी डेजर्ट बनाते हैं मफिन्स बनाते हैं चॉकलिट ब्राओनी बनाते हैं इसमें हमें मन करता है के उससे टेकोरेट किरने के लिए हम चॉकलिट चिप्स हैट के लिए पर वो उसके लिए एक्स्टा बजार दाना परते तो मेने सूछे क्यों आप मैं आपके साथ शेर कर noi कि में कोंसे ट्रिक इस्तमाल करती हो चॉक् खर्चे में तो चलिए वीडियो शुरु करते हैं तो हमने यहां पे लिया है दस रुपी का दो डाइगर बिस्कित का पैकेट चॉक्त फ्रेवर लिया है हमने इसमें तो इसे हम पैकेट सेपरेट कर लेंगे अब हम इसे मिक्सिंग जार में एड करेंगे मिक्सिंग का मिक्सर का तो कामी है इसे तोड़के ग्राइंड करके पाउडर करना अगर में बिस्कित ना भी तोड़ू तो भी चल जाएगा फिर भी मैंने इसमें जरा सा तोड़के जरा सा होल समी मैंने एड कर दिया मिक्स मिक्सर चला लिया है और पाउडर भी अच्छा खा कि अभी स्टेख को सीरूिट होगा इसका वो है इसका घोल बनाना जी हां महंडी का घोल जैसा होता है, इसी तरह से हम्ने इसे बनाना है, तो ज़रह ज़रह हम इसे पानी ही लगे बीच में कोई लंप्स न रह जाए ये बात का ख्याल अब ज़रूर रखेगा तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आप ने देखा इसे दोरान मेंने कितना चमश का पानी यूज़ किया है बाउल से या ग्लास से पानी यूज़ मत कि चमश से ही हम जरा-जरा पा है और पानी का जरूरत है हमें क्योंकि बहुत蒜ाँ हार्ड और ड्रट ड्राइ bal रहा है इस जो गोल है यह बहुत जाथा स्पाइस्ट भी नहीं बनना है मैं प Also पेस्ट बन जाएगा तो आपका यह चैप्ले जिर्श का क्लेजिस नहीं बनेगा क्योंकि यह गिला नहीं बन आपको पता लग जाएगा मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं और राइट ना भी वही दिखा रहे हूं आपको इसलिए मैंने पानी एड़ करने वाला प्रोसेस में कहीं भी कट नहीं किया है मैं चाहते हूं कि आप इच अबरी स्टेप कैसे कब और कहां आप वारी किसी देखे तो ज़रा सा पानी है मैंने अभी भी इसको इस्तिमाल किया है फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से अपने से मिलाना है इसमें ज़रा सा महनते वो मिक्स करने में महनते बस और कुछ नहीं जड़ा सा लगता है अब और पानी का ज़रूरत है हमें तो फिर हम इसमें पानी एट करके और इसमें कि आ लोसमें चम सेस्ubenय की बहुत अच्छे से निकल रहे अब यह थोड़ा निकल रहे थोड़ा छूट रहे थोरा निकल रहे थोड़ा छूट रहे थोड़ा छूट रहे थो अहुद brittle का ourissent यह हम पहलेहाँ एक है पर्सेल इसी तरह से बनाते थे आज कल तो रेडिमेंट आ चुका है ज्यादा महिनित का जरुरत नहीं है तो उसी तरह से ये कोन हम बना लेंगे और इसमें हम एट करेंगे सारा हमारा घोल और जो इसका जो टिप पॉइंट है उससे हम सीजर से कट कर लेंगे अब अपने अंधाज़े से ही कट कर लिजएगा चौकले चिपस आपको कितना साइस का चाहिए अब इसे छोटे साइस का ही चौकले चिपस रहता है तो इसे हिसाब से हम इसमें डॉट डॉट कर लेंगें मैं उतनी अच्छी नहीं हो ड्रॉइंग में या इससे बनाने में फि इसे हम 10 से 12 घंटा फैन में सुखा सकते हैं दूप में सुखा सकते हैं और चकलेट चुप स्पन के हो चुका है रेडी उमीद करते हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा आपका देन शुब रहे बाइब आपका देन शुब रहे बाइब